हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जो हम प्रीमियर लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो खेला जाएगा आर्सेनल वर्सेस फुलम के बीच। मैच का वेन्यू होगा आर्सेनल, किक ऑफ होगा रात में 10 पीएम पे। तो आर्सेनल प्रीमियर लीग का one of the top club माना जाता है। इस सीजन की शुरुआत उनकी बहुत ज़्यादा अच्छी रही है। स्टार्टिंग ये क्लब अपने तीनों मैचेस जीत चुका है और स्क्वाड क्वालिटी में और ज़्यादा इंप्रूव हो गई है। कुछ अच्छे न्यू प्लेयर्स इन्होंने ट्रांसफर विंडो में साइन किए हैं। तो ओवरऑल इस सीजन जो है Arsenal one of the title contender भी हमें अभी इनिशियली नजर आ रहा है। इनका मैच है फुलम से, जो कि एक न्यूली प्रमोटेड टीम है। बट आप फुलम को जानते होंगे, एक सीजन ये प्रमोशन लेती है, फिर रिलीगेट होके सेकंड ईयर चैंपियनशिप में चली जाती है, फिर वहां से प्रमोशन लेके यहाँ पे आ जाती है। ऐसा ही रहता है फुलम का। लेकिन अभी तक इस न्यू सीजन में फुलम अच्छी दिखी है, सीजन शुरुआत इनका भी अच्छा रहा है और कुछ अच्छे प्रॉमिसिंग प्लेयर्स इन्होंने भी साइन जरूर किए हैं। फिलहाल इस मैच में आर्सेनल एक फार बेटर टीम है एज कंपेयर टू फुलम। अपने घर में भी खेल लिया है, फुलम से बहुत ज़्यादा अच्छी फॉर्म में भी है। तो मेरे अकॉर्डिंग आर्सेनल ही यहाँ पे फेवरेट टीम होगी इस मैच को विन करने के लिए। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, इस मैच की जो भी फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स होगी वो लाइनअप आने के बाद आपको मिल जाएगी हमारे Telegram Channel में। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। Fantasy Sports Spy फुटबॉल नाम से आपको मिल जाएगा मेरा Telegram Channel. वापस मैच पे आते हैं तो मैं अब आपको दिखाता हूँ पॉइंट्स टेबल। तो पॉइंट्स टेबल में अभी स्टार्टिंग में Arsenal top of the table में नंबर वन पोजीशन में तीन में अपने तीनों मैचेस जीती है और नौ पॉइंट के साथ वो सबसे ऊपर है। वहीं फुलम भी अच्छी स्टैंडिंग में सेवन पोजीशन में तीन में एक मैच जीती है, दो ड्रॉज हैं और उनके भी पांच पॉइंट है। फिलहाल अब मैं आपको दिखाता हूँ लास्ट दो मैचेस में दोनों टीम ने कैसा परफॉर्मेंस किया है। पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे आर्सेनल की। तो आर्सेनल के लास्ट दो मैचेस के आप रिजल्ट देखिए। लास्ट टू लास्ट वाले मैच में उन्होंने फोर टू के मार्जिन से लेस्टर सिटी को हराया। गेब्रियल हिसूस उनकी न्यू साइनिंग के दो गोल थे, मार्टिनेली और झाका का गोल था। हिसूस के दो असिस्ट भी थे दो गोल के साथ और झाका ने असिस्ट भी प्रोवाइड किया था। और जो लास्ट मैच आर्सेनल यहाँ पे खेल के आ रही है थ्री नील से उन्होंने बमौत को हराया। ओडीगार्ड ने दो गोल मारे, सलाइवा का गोल है, हिसूस और झाका ने असिस्ट प्रोवाइड किया था। तो अपने लास्ट दोनों मैचेस वो जीती है और दोनों मैचेस में उन्होंने अच्छे गोल स्कोर भी किए हैं आर्सेनल ने। वहीं फुलम के लास्ट दो मैचेस देखिए, सबसे पहले उन्होंने गोललेस ड्रॉ खेला था लास्ट टू लास्ट मैच में वुल्व्स के अगेंस्ट। पिछले मैच में उन्होंने थ्री टू से ब्रेंटफर्ड को हरा दिया। ब्रेंटफर्ड भी अच्छी टीम है लेकिन फुलम ने उनको हरा दिया। उनके टेलिस्मैन मित्रोविक, पालिनी और बॉबी डेकोडोवा रीड ने गोल मारा और आंड्रेस परेरा और एम्बामू ने असिस्ट प्रोवाइड किया था। तो ये मैंने आपको दिखा दिया दोनों टीम के रिसेंट फिक्सचर। बाकी मैंने बता दिया था स्टार्टिंग में ही फेवरेट इस मैच में आर्सेनल होगी, तो हम उनको ही बैक करके अपनी टीम बनाने वाले हैं स्मॉल लीग में। तो डायरेक्ट हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले फेवरेट आर्सेनल की बात करते हैं। जो आर्सेनल फेवरेट होगी तो हम इनके ही मैक्सिमम प्लेयर भी पिक करेंगे, यानी कि सेवन प्लेयर हम आर्सेनल के ही पिक करने वाले हैं स्मॉल लीग में। तो आर्सेनल की प्रोबेबल इलेवन देखते हैं। एरॉन रैम्सडेल इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर होंगे बेन वाइट, सलाइबा, गेब्रियल और जिनचेंको। अब फिलहाल यहाँ पे अगर किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा मैं आर्सेनल को करूंगा। बहुत ज्यादा अच्छा मुझे इनका क्लीन शीट का चांस यहाँ पे लग रहा है।
तो अभी के लिए जो है मैं मैक्सिमम डिफेंडर आर्सेनल के पिक करो, मैं अभी के लिए इन चारों के चारों डिफेंडर को पिक करके चल रहा हूँ। बट आर्सेनल की टीम में मिडफील्ड और अटैक में भी बहुत क्वालिटी है, जैसे झाका, ओडिगार्ड, ये प्लेयर भी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। अगर आपको इनमें से किसी को पिक करके एक एक्स्ट्रा अटैकर ले जाना है तो आप तीन डिफेंडर तो तब भी पिक करना अगर आप चार नहीं भी पिक करते हैं। फिलहाल अगर आपको कोई तीन डिफेंडर चूज करने हुए उस केस में मैं किसी एक को ड्रॉप करने का रिकमेंड करूंगा, वो मे बी बेन वाइट रह सकते हैं, क्योंकि जिनचेंको लेफ्ट साइड से बहुत ज्यादा अटैक करते हैं, कभी भी असिस्ट गोल कर सकते हैं। गेब्रियल हेडर में बहुत ज्यादा सॉलिड है, पासेस वाइज और डिफेंसिव वाइज अच्छे हैं, जबकि सलाइवा जब से आर्सेनल आए स्टार्टिंग तीन मैचेस में बहुत सॉलिड परफॉर्मेंस किया है। इनफैक्ट पिछले मैच में तो इन्होंने बॉक्स के अंदर एक बेहतरीन गोल मारा, ऑल्दो वो हेडेड गोल नहीं था, फुट से मारा था, लेकिन गोल था, और ये भी मुझे हेडर में बहुत सॉलिड लग रहे हैं। तो मैं अभी के लिए सलाइवा को भी इंक्लूड कर रहा हूँ, इन फॉर्म भी है, तो मैं भी अगर किसी एक को ड्रॉप करना है चाहे तो व्हाइट कर सकते हैं, या अगर आपको व्हाइट पिक करना है तो मे बी आप सलाइवा ड्रॉप करके जो एक एक्स्ट्रा अटैकर ओडिगार्ड झाका में किसी को ले जाना चाहते हैं उसको पिक करके ले जा सकते हैं। बट फिलहाल के लिए अभी के लिए मैं चारों के चारों डिफेंडर भी पिक करके चल रहा हूँ। मुझे यहाँ पे आर्सेनल की क्लीन शीट का एक बहुत अच्छा चांस लग रहा है। अब मैं आपको मिडफील्ड से पहले फॉरवर्ड में दो मस्ट पिक प्लेयर बता देता हूँ। एक है गेब्रियल हिसूस, इनकी न्यू साइनिंग, जब से आर्सेनल आए रेड हॉट फॉर्म में चल रहे हैं, कैप्टन वाइस कैप्टनसी के टॉप ऑप्शन रहेंगे। दूसरे है मार्टिनेली, ये भी बहुत ज्यादा अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं। और अगर मैं आपको स्टैट दिखाऊं, दो गोल तीन असिस्ट ऑलरेडी हिसूस स्कोर कर चुके हैं और दो गोल मार्टिनेली ने भी स्कोर किए हैं। तो मैं इन दोनों को तो श्योरली पिक करने वाला हूं। और कैप्टन वाइस कैप्टनसी के भी टॉप ऑप्शन रहने वाले गेब्रियल हिसूस और मार्टिनेली का पेयर इस मैच में। बाकी साका हमें स्टार्टिंग तीन मैचेस में थोड़े से ऑफ कलर लगे, जनरली साका इतना खराब नहीं खेलते, मतलब खराब नहीं खेल रहे, गोल असिस्ट नहीं आ रहा है इनका, बट साका एक बहुत बड़ा प्लेयर है, पिछले सीजन आर्सेनल का one of the best player था, कभी भी दिन होगा इजीली एक दो गोल एक दो असिस्ट कर देगा और विदाउट गोल असिस्ट भी डिसेंट पॉइंट दे जाता है। तो फिलहाल के लिए मैं साका को भी अभी के लिए पिक कर रहा हूँ, बट कैप्टन वाइस कैप्टन शायद मैं ना करूँ, लेकिन एज अ प्लेयर पिक करो। लेकिन आप हल्के रिस्क टेकर हैं, आप साका को अभी भी बैक कर सकते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। कुछ रूमर्स में ये भी पढ़ रहा था, क्योंकि अभी क्या है ना मिड वीक में फिर से प्रीमियर लीग मैचेस हैं, बहुत ज्यादा हेक्टिक शेड्यूल है, तो मे बी साका को रेस्ट करा के स्मिथ रो या जो उनकी न्यू साइनिंग है फाबियो वियरा, उस बंदे को भी यहाँ पे मौका मिल सकता है। तो अगर साका रेस्ट करते हैं तो देखते हैं, फिलहाल मैं एज्यूम कर रहा हूँ साका खेलेंगे, तो अभी के लिए मस्ट पिक रहने वाले हैं। थॉमस पार्टी में इग्नोर कर रहा हूँ, डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे। झाका सरप्राइजिंगली इनका सीजन स्टार्ट बहुत ज्यादा अच्छा गया है और इन्होंने अभी तक क्या है एक गोल और दो असिस्ट कर दिए, इस वजह से इनका सिलेक्शन भी हाई है। लेकिन मैं फिर से कह रहा हूँ, मैं पिछले मैच में ही बताया था, झाका हर मैच में गोल असिस्ट मारने वाले प्लेयर नहीं है, ये एक डिफेंसिव मिडफील्डर है, वो इनके आ जा रहे हैं, वो अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, थोड़ा सही चल रहा है, तो इस वजह से गोल असिस्ट आ जा रहे हैं। लेकिन मैं हर मैच में एक श्योरिटी नहीं दे रहा हूँ कि झाका गोल असिस्ट करेंगे, तो इस वजह से अभी के लिए मैंने झाका पिक नहीं किए हैं। अब अगर आपको मिडफील्ड में एक एक्स्ट्रा अटैकर पिक करना ही है तो आप ओडीगार्ड के साथ जा सकते हैं। पिछले मैच में सरप्राइजिंगली ओडीगार्ड ने भी दो गोल मार दिए, ऑल्दो ओडीगार्ड ऐसा नहीं है बिल्कुल गोल असिस्ट नहीं करते, लेकिन एक साथ दो दो गोल वो रेयरली मारते हैं बहुत से मैचेस में, ज़्यादा से ज़्यादा एक गोल मारेंगे एक असिस्ट मारेंगे। Overall corner kick free kick वगैरह भी लेते हैं और पिछले मैच में गोल मारे, हाई ऑन कॉन्फिडेंस होगा। तो अगर आप एक डिफेंडर सेक्रीफाइस करते हैं व्हाइट या सलाइवा में किसी को, तो जो एक्स्ट्रा अटैकर होगा उस केस में आप चाहे तो ओडीगार्ड के साथ जा सकते हैं। बट फिलहाल के लिए मैं सिंपली चारों डिफेंडर, मैं मार्टिनेली, गेब्रियल हिसूस और बुकायो साका, इन सात के साथ जा रहा हूँ। ओडिगार्ड वाला कॉल आपका है, इधर ओडिगार्ड इधर बेन वाइट, ये वाला कॉल आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। या आप सिलेक्शन देख के जा रहे हैं, झाका पिक करना है तो आप पिक कर सकते हैं, आप अपने डिसीजन खुद ले सकते हैं। तो ये आर्सेनल की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीजें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। बाकी पेनाल्टी लास्ट सीजन साका लेते थे, इस सीजन हिसूस आ गए, तो मे भी इन दोनों में कोई भी पेनाल्टी ले सकता है। फिलहाल ये मैंने स्टेट लिखे हैं अभी तक के सीजन के, आप ये स्टेट देख सकते हैं, आर्सेनल टीम के स्टेट हैं। बाकी हम अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिला देता हूँ, इस मैच की जो भी फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स होगी लाइन अप आने के बाद आपको मिल जाएगी हमारे Telegram Channel में। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन कमेंट में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं अपोनेंट फुलम की। तो लेनो इनके गोलकीपर इंपॉर्टेंट होंगे और ये एक फॉर्मर आर्सेनल गोलकीपर भी है, अभी ये फुलम के गोलकीपर हैं और ये इंपॉर्टेंट इसलिए रहेंगे because Arsenal बहुत ज़्यादा अटैक करने वाली है, तो लेनो हमें अच्छे खासे सेव करके दे सकते हैं। चार इनके डिफेंडर है एम्बाबू, अडारा बियोयो, रीम और रॉबिन्सन। अब एम्बाबू वाले प्लेस में एक डिफेंडर और है ना टेटे नाम का, वो भी खेल सकता है। फिलहाल मैं अभी के लिए एक भी फुलम का डिफेंडर पिक करके नहीं गया हूं, बट स्टिल आपको किसी के साथ जाना है। एम्बाबू टेटे में जो खेला वो एक नंबर वन चॉइस मेरी रहेगा because ये डिफेंसिव वाइज दोनों अच्छे हैं और एम्बाबू ने लास्ट मैच में असिस्ट भी दिया था, टेटे के पास भी असिस्ट पोटेंशियल है। फिलहाल मे भी इनको या आप चाहे रॉबिन्सन को भी कर सकते हैं जो अटैकिंग वाइज तो अच्छे हैं, डिफेंसिव वाइज डिसेंट है। रीम और अडारा भी हेडर में तो सॉलिड है लेकिन बाकी ओके से है। और मैं अभी के लिए मैक्सिमम डिफेंडर आर्सेनल के पिक कर रहा हूँ, तो मैं अभी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ से एक ही रिकमेंड करूंगा। उस केस में मे बी आप एम्बाबू टेटे में जो खेला वो या रॉबिन्सन में किसी के साथ जा सकते हैं, बट फिलहाल के लिए मैंने एक भी फुलम का डिफेंडर पिक नहीं किया है। मैं मिडफील्ड में पालिनिया को श्योरली पिक करने वाला हूँ, फुलम की न्यू साइनिंग है, पोर्टुगल नेशनल टीम के लिए भी खेलता है और ये फुलम से भी अच्छे क्लब में जा सकता था, लेकिन इन्होंने फुलम ऑप्ट किया आने का। अभी तक तीन मैचेस खेले हैं, सब में अच्छा किया है, डिफेंसिव वर्क भी करता है और इनफैक्ट एक मैच में तो आके रैंडम गोल भी स्कोर कर दिया। ऑल्दो ये डिफेंसिव मिडफील्डर है, उतना ज़्यादा गोल असिस्ट के लिए नहीं जाने आता, बट फिलहाल के लिए मैं जाओ पालिनिया को श्योरली पिक करने वाला हूँ। और मेरा दूसरा मस्ट पिक प्लेयर अभी के लिए रहेगा अलेक्जेंड्रो मित्रोविच, जो इनका मेन नंबर नाइन है, हेडर में बहुत ज़्यादा सॉलिड है। अगर फुलम यहाँ पे एक आध गोल स्कोर कर पाएगी तो मेरे अकॉर्डिंग मोस्ट लाइकली मित्रोविच का उसमें कुछ ना कुछ कॉन्ट्रीब्यूशन रह सकता है। दूसरी चीज, मित्रोविच फुलम का मेन चॉइस पेनल्टी टेकर भी है, पिछले सीजन चैंपियनशिप में बहुत ज़्यादा गोल स्कोर करके भी आ रहा है। बट अगर आप श्योर हैं कि फुलम स्कोर नहीं कर पाएगी तो आप मिट्रोविच पिक मत करना, विदाउट गोल असिस्ट ये ज़्यादा पॉइंट नहीं देगा। उस केस में आप हैरिसन रीड के साथ जा सकते हैं जिनके डिफेंसिव नंबर डिसेंट हैं, बट फिलहाल के लिए मैं अभी के लिए पालिनिया पिक कर रहा हूँ और मैंने मित्रोविच को पिक किया है। अब ये जो इनके दो वाइट प्लेयर है, स्टैंसफील्ड ये एक यंगस्टर है और बॉबी डेकोटोवरीड, ये दोनों बहुत इनकंसिस्टेंट है, तो मैं इन दोनों को अभी के लिए इग्नोर कर रहा हूँ। अभी मैं एंड्रेस परेरा के साथ भी गया हूँ, former Manchester United player, Fulham की न्यू साइनिंग है, सारे कॉर्नर की फ्री किक यही ले रहा है, क्रिएटिविटी बहुत है, थोड़ा बहुत डिफेंसिव वर्क भी करता है और एक असिस्ट अभी तक ऑलरेडी कर चुका है। तो अभी के लिए मैंने एंड्रेस परेरा को पिक किया है, बट अगर आप आप मतलब एंड्रेस परेरा पिक नहीं करते हैं तो मे बी आप उनके प्लेस में रीड या एम्बाबू टेटे में जो भी राइट बैक होगा या रॉबिन्सन, इनमें से किसी एक डिफेंडर को पिक करके ले जा सकते हैं। तो ये फुलम की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से भी आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। बाकी पेनाल्टी का मैंने बता दिया था, मिट्रोविच इनके पेनाल्टी टेकर होने वाले हैं। और ये मैंने फुलम के स्टेट लिखे हैं, आप ये स्टेट देख सकते हैं, अभी तक के इस सीजन के स्टेट हैं। फिलहाल जो मेरी प्रिडिक्शन है अभी के लिए मैं एक थ्री नील नहीं सॉरी टू नील या एक थ्री वन आर्सेनल विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ। आर्सेनल अपने घर में एक क्लियर कट फेवरेट टीम होने वाली है। तो ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने ब्रैंड लेनो लिया है जो कि फुलम के हैं। मैंने अभी आर्सेनल के चारों डिफेंडर ले लिए, वाइट, जिनचेंको, गैब्रियल और विलियम सालिबा। आप में भी वाइट या सालिबा में किसी एक को ड्रॉप करके मिडफील्ड में ओडेगार्ड को पिक कर सकते हैं, ये आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ मैंने साका लिया है, मैंने गैब्रियल मार्टिनेली लिया और मैंने गैब्रियल हिसूस को पिक किया है। फुलम से मैंने पालिनिया, एंड्रेस परेरा और मित्रोविच लिए। अगर आप श्योर हैं कि आर्सेनल क्लीन शीट रखेगी तो मित्रोविच हटा के आप मिडफील्ड में हैरिसन रीड या डिफेंस में एम्बाबू टेटे में जो भी डिफेंडर खेलेगा उनका राइट बैक, उस प्लेयर को पिक करके ले जा सकते हैं। या आप यहाँ पे एंड्रेस परेरा हटा के हैरिसन रीड के साथ जा सकते हैं जो इनका डिफेंसिव मिडफील्डर है। फिलहाल हम बैक करें आर्सेनल को तो Jesus Martinelli best and safe captain vice captain option रहेंगे। साका भी एक ऑप्शन रहेंगे, ऑल्दो हल्के से ऑफ कलर लगे लेकिन एक बहुत बड़ा प्लेयर है, फॉर्म में आने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी वो आपको मिलेगी लाइनअप आने के बाद हमारे Telegram Channel में। तो Telegram Channel का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।